जै श्री किशनर फ्रेंड्स आज मैं आप लों के साथ मैंगो आइस्क्रीम के लिए सेपी शेयर करने वाली हूँ और शाथ के साथ ये भी मैसेंज देना है चाहती हूँ कि सक्का में जो भी आइस्क्रीम ग्लासिस के लिए इंट्रेस्टेड है वो प्लीज कॉंटेक्ट 851-888-5730 तो चलिए फिस्टार करते हैं मैंगो आइस्क्रीम बनाने के लिए देखें मैंने ये ट्रॉपट लाइट के विपिंग क्रीम लिए है ये हमें एक कप लेने है ये जब रूम प्रेम प्रेचर पर आएगी जब आप निकालके एक कप नेजर्मिन कीज़ेगा ये देखें फ्रेंट्स मैंने ये एक कप ली है विपिंग क्रीम अब इसको हम बीट करेंगे ये बीटर से लगबग 6-7 मिनिट तक आपको बीट करनी है जब तक इसमें पीक ना आजिए मेरे को लगबग 5 मिनिट हो चुके है और ये देखें बिल्कुल स्टेफ पीक आ रही है और यह आप उल्टा करके देखो कि नीचे नहीं आएगी क्रीम इस मेंस कि ये में पच्चे से हो गई है अब जलिए मैं आपको बताती हूँ कि मैंगो आइस क्रीम में बाकी कौन-कौन से इंडिडियन्स पढ़ते हैं मैंगो की प्यूरी तयार कर लिया है चोटे-चोटे टुकडों में कट करके और मिक्सी में मैंने इसको एक बार पीस लिया है यह मैंने एक कप क्रीम उठाई थी तो मैंगो में देखें यह एक कप और यह देखें यह आधा कप मैं और प्यूरी इसमें डाल रही है मैंगो की और इसी में मैं यह आधा कप पिसी हुई शक्कर इसको भी मैंने मिक्सी में पीस दिया है और यह आधा कप मैंने कंडेंस मिल लिया है यह मेरा होममेड है और इसी के साथ ही मैंने यह टूटी फ्रूटी और थोड़े से मैंगो के कट चुटी-चुटी से कट की हुए मैंगो मैंने वह भी हमें इसमें मिक्स कर दूंगी अब आप इन सब को अच्छे से मिक्स कीजिए मैंने इसमें कोई भी GMC, CMC, कुछ भी एड नहीं किया है यह कुलफी आइस्क्रीम बहुत यमी बनके तयार होती है आप एक बार जरू ट्राइ कीजिए गर्सको अगर आपको इसका कलर अच्छा दिखाना है तो आप इसमें थोड़ा सा कलर भी एड कर सकते हैं मैं अभी मिक्स कर रहीं मुझे अगर नीट लगीगा तो मैं भी एड करूंगी अब इसको मैं इसमें शुट कर रही हूं अब इसको मैं इसमें शुट कर रही हूं अब मैं इसको ढखके फ्रीजर में साथ गंटे जमाने के लिए रख दूंगी अब मुझे साथ से आठ गंटे हो गये हैं आइस्क्रीम को फ्रीजर में रखे हुए चलिए मैं आपको दिखाती हूं रिजर्ट देखे कितनी सूफ्ट आइस क्रीम बनके हमारी तयार हुए है अब इसको मैं आपको निकाल के भी दिखाती हूं वाओ यू मस्स ट्राय दिस देखे फ्रेंड्स जब तक इसमें ये क्रैक्स नहीं आते हैं तब तक आइस्क्रीम कंप्लीट नहीं माने जाती है लेकिन ये देखे कितने अच्छे से क्रैक्स भी आये हैं और बिलकुल बाजार जैसी आप ये आइस क्रीम बिना जी एंची सी एंची के बन कर तयार हुए है फ्रेंड्स अगर आपको ये रेसीपी पसंद आया तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब माय चैनल अभी मैं थोड़ी सी इसमें गार्निशिंग भी करूंगी चूटी चूटी टुकड़े भी करके डाल दी हैं और ये थोड़ी सी टूटी फूटी अद इस इस अफाइनल रिजल्ट प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब मैं चैनल जै श्रीकृष्णा मुष्णा